Hello, good evening, कैसे आप लोग सभी लोग? क्या एकदम ठीक है, एकदम बढ़िया है? तो सबसे पहले मुझे बताइए क्या ऑडियो और वीडियो एकदम ठीक है क्या, ऐसा मुझे बताइए। उसके बाद हम लोग आज की क्लास की शुरुआत करता आ, करते हैं हम लोग। तो good evening, good evening, good evening. ये जो भी बच्चे ssc का एग्जाम देने वाले हैं या सीडीएस का एग्जाम देने वाले हैं या रेलवे का एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ, देखिए, क्योंकि मैं रेगुलर नहीं रह रह पाया पिछले कुछ दिन से, और पिछले दो तीन दिन में मैं आठ तारीख से आने वाला था, लेकिन अभी भी थोड़ी सी जुकाम तो है, तो इस कारण मैं दो तीन दिन क्लास नहीं ले पाया। तो आज से हम लोग शुरुआत करते हैं और कोशिश करता हूँ कंटिन्यू रहने की। मैं एकदम ठीक हूँ, एकदम अच्छा हूँ। दीपक भाई आप कैसे हैं मुझे बताइए, कमेंट ज़रूर करना सभी लोग। तो ये जो क्लास होगी, अगर आप लोगों को पता है तो मैं एट वीडियोस आपके लिए छोटे छोटे बनाए थे दिवाली से जस्ट पहले, कि आप लोग थोड़ा सा प्लीज़ उसको शेयर कर दो, ऐसा मैंने बोला था। और उसके बाद हम लोग शुरुआत करते हैं आज की क्लास। तो आठ क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं और अब मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करवाऊंगा कि कैसे एग्जाम में पेपर सोल्व करना चाहिए। वहां पर नए क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। काफ़ी बार आप लोग देखते हो कि सर हम लोग प्री वाले क्वेश्चंस तो कर लेते हैं, प्रीवियस ईयर्स तो कर लेते हैं, लेकिन नए क्वेश्चंस में हमारा दिमाग नहीं चल पाता। तो मैं उस चीज़ के लिए सीरीज लेकर आया हूँ। कंप्लीट चीज़ें मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, पूरा बेसिक से पूरा अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। ऐसा हो नहीं सकता कि मैं आप लोगों को कुछ समझाऊं और आपको समझ में नहीं आए। हंड्रेड परसेंट मैं कोशिश करूंगा आपको सारी की सारी चीज़ें समझाने की। याद रखना, मैं ओनली प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस नहीं लाऊंगा, मैं अच्छे क्वेश्चन, बड़े क्वेश्चन, टफ क्वेश्चन भी बीच बीच में लाऊंगा, मैं आसान क्वेश्चन भी लेकर आऊंगा, मैं डी आई के बड़े क्वेश्चन भी मैं लेकर आऊंगा, डी आई के आसान क्वेश्चंस भी मैं लेकर आऊंगा। पहली क्लास है तो मैं बता देता हूँ ये बैच कौन कौन से बच्चों के लिए है। ssc के जितने भी एग्जाम्स होते हैं, प्री मेंस सभी के लिए मैं आप लोगों को तैयारी करवा रहा हूँ। लेकिन मेनली जो मेंस के बच्चे इस बार एग्जाम देंगे उनके लिए तो ये वाला जो बैच होगा वो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए ठीक रहेगा। सी डी एस वाले बच्चे इससे देख सकते हैं और रेलवे वाले बच्चे इस चीज़ को आप लोग देख सकते हैं। तीनों का कोर्स मैं कंप्लीट करूंगा, या अदर स्टेट लेवल के एग्जाम्स जितने भी होते हैं उसमें भी आप लोगों को फायदा मिलेगा। पढ़ाई और पढ़ाई तो बड़े क्वेश्चंस भी होंगे, अच्छे क्वेश्चन भी होंगे, छोटे क्वेश्चंस भी होंगे। तो आप लोग सारे टाइप की मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। देखते ही आपका दिमाग खुद का चलना शुरू हो। अगर दो तीन महीने भी मैं कंटिन्यू रह गया तो आपका maths थोड़ा सा इंप्रूव होगा। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस को सोल्व करने की। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। उम्मीद है इतना बड़ा क्वेश्चन आपको ठीक दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि बाकी जगह मुझे भी चाहिए क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपको अच्छा लगे तो लास्ट में।
क्वेश्चन पढ़िए, जब तक क्वेश्चन पढ़ने में नहीं पढ़ोगे तब तक मैं आपको कुछ समझा नहीं पाऊंगा। प्रत्येक बच्चा मिलकर क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश करो। आप भी आगे मनीष चौधरी, गुड इवनिंग भाई। हाँ सोनू भाई, सोनू डबल सोनू, सोनू स्क्वायर, मैं भी कोशिश करूंगा, अभी आपसे कोई वादा कर नहीं रहा हूँ, कोशिश करूंगा पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन रहूंगा तभी आ, मुझे भी विश्वास हो पाएगा कि हाँ मैं कंटिन्यू रह लूंगा। फैक्ट बाबा कैसे हो आप? देखिए <coughs> ध्यान से समझने की कोशिश करना। एक टैंक को निश्चित समय पर प्रतिदिन खाली किया जाता है। इसके तुरंत बाद या तो पाइप ए या पाइप बी इसे काम करना शुरू कर देता है, मतलब भरना शुरू, खाली करने का काम करना शुरू कर देता है। जब तक टैंक पूरा ना भर जाए, टैंक खाली किया जाता है एक निश्चित समय पर, फिक्स टाइम पर खाली हो गया, उसके बाद या तो पाइप ए भरेगा या पाइप बी भरेगा। पहली बात, अगर क्वेश्चन ही आपको समझ में नहीं आएगा तब तक सॉल्यूशन तो क्या समझ में आएगा, क्या बोलना चाह रहा है, क्या कहना चाह रहा है, पढ़ने की कोशिश करो, फिर हम लोग सोल्व करते हैं। आठ क्वेश्चन पहले छोटे छोटे वीडियोस डाले थे, वहां देखो। नौ नंबर से मैं शुरुआत कर रहा हूं। आज की क्लास पहली क्लास आप लोगों के लिए। Good evening, good evening. P D F मिलेगी, ठीक है। सोमवार को ए अकेला रात को आठ बजे तक टैंक भरता है, मंगलवार को अकेला बी शाम को छह बजे तक टैंक भरने का काम पूरा किया। बुधवार को ए अकेले ने शाम को पांच बजे तक काम किया और फिर बी अकेले टैंक को भरने के लिए शाम को पांच से सात बजे तक काम करता है। यदि दोनों पंप को एक साथ इस्तेमाल किया जाए तो गुरुवार को टैंक किस समय पर खाली हो जाएगा? इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे इंग्लिश में पढ़ लो, हिंदी मीडियम वाले बच्चे हिंदी में पढ़ लो। पहली आज क्लास है इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या आपको क्वेश्चन एकदम ठीक से अच्छे से दिखाई दे रहा है क्या? सारे लोग मिलकर एक बार मुझे बताओ, क्या क्वेश्चन प्रॉपर आपको दिखाई दे रहा है क्या? चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। मैं आप लोगों को बताता हूं। एक टैंक को निश्चित समय पर, यहाँ पर डेली कोई टाइम खाली हुआ टैंक, फिर या तो ए से भरवाओगे या बी से भरवाओगे। पहले दिन आपका मूड हुआ कि चल ए तू काम करना शुरू कर सोमवार को। अगले दिन आपने सोचा कि सोमवार को ए ने काम करना शुरू किया था और टैंक को भरने में रात को आठ बजा दिए थे, चलो आज मैं बी से काम करवाता हूँ। आपने ट्यूसडे को सोचा, मंगलवार को सोचा कि बी से काम करवाता हूँ और बी ने अपने पास मंगलवार को टैंक को भर दिया छह बजे। बुधवार को आप फिर से ssc की तैयारी वाले स्टूडेंट हो, तो आपने देखा कि दोनों से ही काम करवा लेता हूं यार, क्या अकेले ए को परेशान करूं, क्या अकेले बी को परेशान करूं। तो बी को अपने पास ठीक है, बुधवार को ए को पांच बजे तक काम करवाया, फिर आपको लगा तो यार ये तो रात को आठ बजा देगा। आपने बी से काम करवाना शुरू कर दिया और बी अकेले टैंक को भरने में सात बजे ही भर दिया। फिर बाद में बचा हुआ टैंक कितने बजे भर दिया? सात बजे। ये पूछना चाह रहे हैं कि गुरुवार को मुझे बताइए दोनों मिलकर इस टैंक को कितनी देर में भर देंगे। ये हमारा क्वेश्चन है। उम्मीद है क्वेश्चन आप लोग समझ पाए होंगे सभी लोग। आइए मैं समझाता हूं प्रत्येक बच्चे को, कोशिश करते हैं हम लोग सीखने की।
मान लो डेली जो टैंक है वो बारह बजे काम करना शुरू करता है फिक्स टाइम पर, ये इसने लिखा है। सर बारह बजे कहाँ से आया? मैं वैसे ही नॉर्मली बता रहा हूँ एक एग्जाम्पल के लिए, ताकि आपको अच्छे से ढंग से समझ में आए। इस चीज के लिए मैं सिखाने की कोशिश कर रहा हूं। मान लो बारह बजे डेली टैंक खाली हुआ, फिर ए ने भरना शुरू किया तो ए अकेला रात को आठ बजे तक टैंक भरता है। इसका मतलब मुझे बताइए बारह बजे काम करना शुरू किया था तो ए ने क्या उस टैंक को भरने में एट आवर्स लिए क्या? आप कहोगे बिल्कुल लिए सर। अगले दिन बी छह बजे तक काम पूरा कर देता है। बारह बजे टैंक में काम करना शुरू किया था, बी छह बजे तक काम करना शुरू कर देता है, छह बजे तक या पांच बजे तक, आठ बजे तक। बी ने शाम को छह बजे तक टैंक को भूरा आ, काम पूरा किया तो बी को कितना टाइम लगेगा? छह घंटे टाइम लगेंगे। इसका मतलब बी का टाइम मुझे बताओ दो घंटे कम है क्या? कुछ बच्चे जिन्होंने लेट ज्वाइन किया है उनको ऐसा लग सकता है कि सर हमें क्या पता कि बारह बजे, मैं वैसे ही कोई एग्जाम्पल उठा रहा हूं ताकि चीजें आपको ठीक से समझ में आए। आप कोई भी एग्जाम्पल मान लो, मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं, मान लो उन्होंने एक बजे काम करना शुरू किया, तो एक बजे काम करना शुरू किया डेली, अगर वो लोग टैंक खाली होता है एक निश्चित समय पर प्रतिदिन और उसके तुरंत बाद खाली आ, काम करना शुरू कर दिया। मान लो एक निश्चित समय पर एक बजे काम करना शुरू किया और ए ने रात को आठ बजे तक काम किया, एक बजे काम शुरू किया और रात को आठ बजे तक काम करता रहा, इसका मतलब ए का टाइम क्या सात घंटे होगा क्या? और बी ने काम एक बजे काम करना शुरू किया मंगलवार को और छह बजे तक काम खत्म कर दिया, तो क्या टाइम पांच घंटे होगा क्या? मैं तो सिर्फ इतनी बात आपको बताना चाह रहा हूं, क्या अपने पास अंतर जो है वो तो क्या टू आवर्स का रहना है क्या? डिफरेंस टू आवर्स का रहना है। बोलिए समझ पा रहे हो क्या प्रत्येक बच्चा? यहां पर आप कहोगे सर ये एक बजे का क्या मतलब हुआ, एक बजे कैसे पता लगा? मैं तो कह रहा हूं एक बार वैसे ही समझा रहा हूं। तीन बजे मान लो कि टैंक तीन बजे काम करना शुरू करता है, भरना शुरू करता है ए, तो तीन बजे भरना शुरू करता है, आठ बजे तक भरा तो कितने घंटे हुए? पांच। मुझे बताइए यहां से बी ने तीन बजे काम करना शुरू किया और मंगलवार को छह बजे तक भरा तो कितने घंटे हुए? तीन घंटे। इसका मतलब क्या अपने पास बी का जो टाइम है वो क्या दो घंटे कम है क्या? मैं बस इतनी बात आपको समझाना चाह रहा हूं। हाँ ना बोलिए, क्या प्रत्येक बच्चा ये बात समझ पाया है क्या कि बी का टाइम दो घंटे कम है? तो मैं ये मानूंगा ए किसी काम को, ध्यान से सुनना क्या लिखा हुआ है अपने पास, मैं ये मानूंगा ए किसी काम को टी आर में अगर फिनिश करे तो बी उस काम को कितनी देर में फिनिश करेगा? टी माइनस टू आवर्स में फिनिश करेगा। और ये बात कहां से लिख ली बोलिए, सब लोग समझ पाए हो क्या? हाँ ना बोलते रहो भाई, हाँ और ना इस चीज को बोलते रहो। ए अपने पास और प्रत्येक बच्चा रेगुलर रहेगा तभी मैं आपको समझा पाऊंगा। फिर लिख देता हूं यहां पर ए का अगर अपने पास टी आर अगर होगा तो मुझे बताइए बी का जो टाइम होगा वो क्या अपने पास टी माइनस टू are होगा। बोलिए एकदम ठीक है क्या? आप कहोगे ये बात सर आप एकदम ठीक कह रहे हो, ये आठ बजे तक काम करता है और ये छह बजे ही घर चला जाता है, इसका मतलब काम फिक्स टाइम पर अगर शुरू कर रहे हैं तो बी दो घंटे कम लेगा। ये बात हमें समझ में आ गई।
अब इसने कहा कि बुधवार को टैंक ने पांच बजे तक, ए ने पांच बजे तक काम किया। जब आठ बजे तक काम करता है तो टैंक फुल भर जाता है। मुझे बताइए आठ बजे तक काम करता है तो टैंक फुल भर जाता है, इसका मतलब ए ने क्या अपने पास पांच बजे तक काम किया तो आठ बजते ही अपने पास टी आवर्स हो जाते हैं, तो क्या आज उसने टी माइनस थ्री आवर्स काम किया क्या? आज उसने कितने घंटे काम किया? टी माइनस थ्री आवर उसने काम किया। ए ने काम कितनी देर किया? T minus three hour. तो मुझे ये बताइए बी अकेले ने बचा हुआ काम क्या अपने पास सात दो घंटे में कर दिया? तो बी ने वो जो काम है ये ए ने किया, और फिर बी बचा हुआ काम कितनी देर में करता है? बी बचा हुआ काम दो घंटे में करता है। अब एक बात मैं छोटी सी प्रत्येक बच्चे को समझाऊंगा, ए ने तीन घंटे जैसे ही कम किए, इसका मतलब ए का तीन घंटे का काम, ध्यान से सुनना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, क्या मैं लिख सकता हूं क्या ए ने उस दिन तीन घंटे कम काम किया तो ए का तीन घंटे का काम और बी ने वो काम दो घंटे में कर दिया, तो इसका अगर कभी एफिशिएंसी निकालनी पड़े, ssc में आसान क्वेश्चन आए, इतना टफ नहीं आता है ssc रेलवे सीडीएस में, लेकिन कभी एफिशिएंसी का रेशियो निकालना पड़े तो क्या आप लोग दो अनुपात तीन तुरंत बना लोगे क्या कि सर जो काम ए ने जैसे ही तीन घंटे घटाए, आठ बजे के बजाय पांच बजे ही काम छोड़ दिया, तो तीन घंटे आगे जो काम ए थ्री आवर्स में करने वाला था वो काम बी ने क्या दो घंटे में कर दिया है क्या? कभी एफिशिएंसी अगर निकालनी पड़े उस चीज के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं। लेकिन यहां पर मैं क्या चाहता हूं आपको क्या समझ में आए यहां पर, क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है, इसका वन आवर का काम कितना होगा मुझे बताइए। तो आप कहोगे सर इसका वन आवर का काम होगा वन बाई टी। काम किया इतने घंटे, एक घंटे का काम वन बाई टी है, और काम कितने घंटे किया टी माइनस थ्री, तो टी माइनस थ्री से इंटू कर दो। एक घंटे का काम कितना है, बी का एक घंटे का काम one upon T minus two है, और कितने घंटे काम किया तो काम किया यहाँ पर कितने घंटे, दो घंटे, और इन सभी को अगर ऐड करोगे तो टोटल काम कितना आ जाएगा वन। क्या आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है क्या कि क्वेश्चन में हम लोग ऐसे ही करते हैं, एक किसी काम को अगर ट्वेंटी आवर्स में फिनिश करता है और एक दिन अगर तीन घंटे काम किया तो एक घंटे का काम एक बटे बीस, और तीन घंटे काम किया तो तीन से इंटू, पांच घंटे काम किया तो पांच से इंटू। तो यहाँ पर यही किया, वन आवर का काम वन बाई टी और T minus three, one hour का काम। थोड़ा सा आप लोग या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लेना या बैठकर वैसे ही जब सोचोगे कि टी का मान क्या आएगा तो ध्यान रखना टी की वैल्यू यहां से आ जाएगी अपने पास कितने घंटे, सिक्स आवर अपने पास टी की वैल्यू आ जाएगी। यानी ए ने अपने पास यहां सोल्व करना आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाकर, इसका मतलब ए ने कितने घंटे लिए, छह घंटे, और आठ बजे काम खत्म किया। ए ने कितने घंटे लिए हैं, ए का रियल वैल्यू आ गई है सिक्स और इसकी रियल वैल्यू कितनी आ गई है, चार घंटे। तो मुझे ये बताइए इसने अगर छह घंटे काम किया और आठ बजे जाकर काम खत्म हुआ, इसका मतलब क्या वो जो काम है वो डेली दो बजे शुरू होता है क्या?
आठ बजे खत्म हुआ और छह घंटे लिए, तो मुझे बताइए क्या दो बजे डेली काम शुरू होता है क्या? इसका मतलब काम कितने बजे शुरू होता है? दो बजे शुरू होता है डेली। अगर गुरुवार को, अब आ गया पहला कौन सा डे था, सोमवार, फिर मंगलवार, बुधवार को दोनों ने ऐसे काम किया, गुरुवार को ये चाहता है कि दोनों मिक्स होके काम करें, तो दोनों को कितना टाइम लगेगा? अगर ए छह घंटे ले रहा है मुझे बताइए कंप्लीट काम करने में, और बी कंप्लीट काम करने में अपने पास टाइम ले रहा है चार घंटे, तो दोनों मिलकर कितना टाइम लेंगे? तो six into four upon six plus four, तो बारह बट्टे पाँच होगा। और बारह बट्टे पाँच का मतलब सभी लोग बताइए two and two by five है क्या? और two and two by five को आर में बदलोगे तो टू are complete है, टू बाई फाइव को अगर बदलोगे तो इंटू कर दोगे आप लोग सिक्सटी से, पाँच से बारह बार, तो दो घंटे चौबीस मिनट। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, मैं इतनी बात आपको बता सकता हूँ। ssc रेलवे या सी डी एस की तैयारी आप कर रहे हो मेंस लेवल की, तो फिर आपका दिमाग थोड़ा सा खुलेगा। बाद दो बजे डेली काम शुरू होता है, उस दिन दो घंटे चौबीस मिनट लिए, तो ये आप लोग ऐड कर दीजिए दो घंटे चौबीस मिनट, तो हमारा आंसर मुझे बताइए कितना आएगा, चार बजकर चौबीस मिनट, ये अपना आंसर होगा। बोलो सब लोग समझ पाए हो क्या? हाँ और ना बोलिए एक बार। देखो मैं एक बात समझाना चाह रहा हूं, अगर आप रियल में पढ़ना चाह रहे हैं तो एक बार वो पढ़ो जो आप लोगों को यहाँ पर मैं पढ़ा रहा हूँ, उसको समझने की शुरुआत करो। मुझे भी कंटिन्यू होने दो, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से कोशिश कर रहा हूँ, यूट्यूब पर कंटिन्यू कर नहीं पा रहा हूँ। एक बार कंटिन्यू होने दो, फिर आपकी सारी डिमांड मैं कंप्लीट करूंगा। लेकिन अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ उस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए सभी लोग। विपुल, वो तो जल्दी ही मैं आपको बता दूंगा भाई। उम्मीद है सारे लोग इस चीज़ को समझ पाए होंगे क्वेश्चन को। मैं इसको मैं मिटाता हूँ, काफ़ी टाइम मैं दे चुका हूँ आपको। कुछ बच्चे फिर लेट ज्वाइन करते हैं और तो आप लोग इसको वापस भी रिपीट करके देख सकते हो, थोड़ी देर में रिकॉर्डेड आपको मिल ही जाएगा। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता हूं और समझाने की कोशिश करता हूं आपको। आप आंसर कोई भी बच्चा नहीं दे रहा है, दूसरे कमेंट आप कर रहे हो, फिर मुझे लगता है इसमें पढ़ने वाले बच्चे कम हैं। कमेंट आप लोग दूसरे कमेंट करने के बजाय मुझे आंसर दीजिए। कल भी परसों भी डेली मैं क्लास लेने की अब कोशिश करूंगा। इस क्वेश्चन को if one plus sine two theta equals to a square है, sine cube theta cos cube theta equals to b, then which of the following is correct. तो ऐसे क्वेश्चन में क्या ट्रिग्नोमेट्री आप लोग अगर देख रहे हो, आप लोग पढ़ रहे हो, आप अगर सीख रहे हो, तो दोनों कॉन्सेप्ट मैं बताता हूं कौन कौन सा तरीका हो सकता है। मुझे बताइए, ऐसा क्या मैंने हमेशा आपको सिखाया है क्या? एक बार स्पेशल रूल में आपको बताया होगा, याद कीजिए कि साइन थीटा दस पॉइंट में लिखवाता हूं कि भाई ये रट के बैठ जाओ।
जब भी आपको मैं बेसिक पढ़ाता हूं हमेशा मैं कहता हूं कि ये दस पॉइंट आप लोग रट कर बैठ जाओ, कहीं कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। इसको हम लोग लिखते हैं a square plus b square का मान तो वन होगा और two sine theta cos theta का मान साइन अपने पास टू थीटा होगा। बोलिए एकदम ठीक है क्या? अब हम लोग क्या कर रहे हैं, क्या सिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूं। यहां पर देखिए ये जो वैल्यू है अपने पास, ये जो फॉर्मूला बनता है, ये जो गिवन है, ये फॉर्मूला बनता है sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर। और ये मैंने कहीं ना कहीं आप लोग जब भी मुझसे पढ़े हो, क्या मैंने हमेशा आप लोगों को याद करवाया है क्या, बराबर ए स्क्वायर अगर है तो सारे लोग मिलकर बताइए कि sine theta plus cos theta बराबर क्या अपने पास यहाँ से ए आ जाएगा क्या। जब भी आप लोग a cube plus b cube पूछो, दोनों कॉन्सेप्ट मैं बताता हूं, बेसिक कॉन्सेप्ट भी पूरा सिखाता हूं, फिर एग्जाम में क्वेश्चन कैसे करोगे वो भी मैं बताता हूं। लेकिन आप लोग यहाँ पर जो भी मैं सिखा रहा हूं सीखने की कोशिश करो, मेरे साथ साथ आप लोग प्रैक्टिस करो। जितने भी बच्चों को चीजें आती हैं अब प्रैक्टिस कर लोगे तो फिर एग्जाम में भी अप्लाई करना शुरू कर दोगे आप लोग। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, ये जैसे ही आप लोग अगर साइन का क्यूब, ये क्या है अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो आप लोगों से ये पूछा गया है साइन का क्यूब प्लस कोस का क्यूब। अगर आपको याद हो अलजेब्रा मुझसे कभी भी अगर आप पढ़े हो, यूट्यूब पर भी मैंने पूरी अलजेब्रा पढ़ाई है लगभग पचासी परसेंट। आप लोग अगर देखोगे तो आपको पता लगेगा कि मैंने हमेशा कहा है कि a cube plus b cube अगर आप लोगों से पूछा है तो अपने पास इसका जो फॉर्मूला होता है, अपने पास पूरा फॉर्म, या तो ए प्लस बी का होल क्यूब वो तरीका लगा दो, या a plus b sine theta plus cos theta, और a square plus b square तो one minus sine theta cos theta. बोलिए ठीक है क्या? तो साइन थीटा कोस थीटा की वैल्यू तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पर पहली बात तो sine theta plus cos theta तो कितना आ गया है, तो इसका मान तो अपने पास आ गया कितना ए, ये आप लोग पुट कर दोगे इसकी वैल्यू तो अपने पास आ गया ए। अब सर इसका मान वन है, लेकिन हमें sine theta into cos theta भी चाहिए, तो ये वाला जो है इसको दूसरे तरीके से मुझे बताइए, ये भी लिख सकते हो क्या, one plus two sine theta cos theta बराबर अपने पास ए स्क्वायर अगर है, वन उधर जाकर माइनस होगा तो two sine theta cos theta बराबर क्या अपने पास ए स्क्वायर अगर आ गया है तो मुझे बताइए ए स्क्वायर माइनस वन, दो यहां से अगर छुपाओगे तो अपॉन में अपने पास कितना आ जाएगा टू, और इसका मान कितना दिया हुआ है बी, इसका मान बी है। और sine theta into cos theta की जगह आप लोग क्या लिख सकते हो, a square minus one upon two लिख सकते हो। तो ये टू एल सी एम अगर ले लोगे तो ये कितना बनेगा, ये टू तो इधर आ जाएगा, टू बी बराबर ए और अंदर जाएगा two minus a square plus का वन। ये अगर अपने पास अंदर लेकर जाते हो इसको तो टू और one three a, three a minus a cube, ये इधर आके माइनस होगा तो ए का क्यूब है, माइनस थ्री ए है प्लस का टू बी है, और ऑप्शन कौन सा आ जाएगा अपने पास ए ऑप्शन आ जाएगा। पहला तरीका सभी लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बोलिए ठीक है क्या।
हाँ और ना बोलिए। SSC जीडी का जितना मैंने सिलेबस पढ़ा है भाई कर लो आप लोग, आसान क्वेश्चन आएगा, कहीं कोई प्रॉब्लम आपको आएगी नहीं अगर, और मेरे साथ साथ आप प्रैक्टिस कर सकते हो अगले आठ दस दिन जब आप लोग मेरे साथ रहो। दीपांकर नमस्कार भाई। दूसरा तरीका मैं क्या बता रहा हूँ, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। दूसरा, एग्जाम में अगर ये वाला क्वेश्चन कभी भी आपको सोल्व करना है, आपको लगता है कि ये वाला क्वेश्चन हम लोगों को सोल्व करना चाहिए, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने का सबसे बेस्ट, सबसे सही जो तरीका होगा वो ये होगा कि थीटा का मान आप लोग यहाँ पर जीरो डिग्री पुट कर दीजिए। जैसे ही थीटा का मान जीरो डिग्री पुट करोगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा जीरो, तो ए का मान कितना आ जाएगा, इसको सोल्व करोगे तो ए का मान आ गया वन, और इसको सोल्व करोगे तो बी का मान भी यहाँ तो आ गया वन, अपने पास ये यहाँ तो आ गया जीरो, यहाँ पर वन, तो जीरो प्लस वन, बी का मान भी कितना आ गया वन। तो ए का मान वन और बी का मान वन रखने पर कौन सी इक्वेशन सेटिस्फाई कर रही है, one minus three plus two. इसमें अगर रखोगे तो one minus three plus two, क्या सोल्व करने पर जीरो आ रहा है क्या? हाँ आ रहा है। ये इक्वेशन सेटिस्फाई कर रही है भाई, बाकी कोई भी इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं करेगी। One plus three minus two, तो चार में से दो माइनस करोगे तो दो आएगा, बराबर में लिख रखा है जीरो, तो ये सेटिस्फाई नहीं कर रही, ये भी नहीं कर रही, ये भी नहीं कर रही, बराबर जीरो नहीं आ रहा, ओनली ए ऑप्शन में आ रहा है। तो वैल्यू पुटिंग मेथड से हमने क्वेश्चन कैसे किया और बेसिक अप्रोच से क्वेश्चन कैसे किया, हाँ ना बोलिए कि एकदम ठीक है क्या। डेली मैं आपको चार बजे कोशिश करूंगा अब आकर पढ़ाने की, प्रैक्टिस करवाने की। जो बच्चे कहीं से भी आप लोग एक बार पढ़ चुके हो, इनको अगर आप लोग एक बार देख लोगे हंड्रेड परसेंट चीजें आपको समझ में आएगी। सारे फैकल्टी अच्छा पढ़ाते हैं, जितने भी लोग यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं, जितने भी ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं, जितने भी ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, किसी से भी एक बार अगर आप पढ़े हैं, आपको लगता है कि सर ये वाला चैप्टर, तो यूट्यूब खोलिए, मैंने आपको लगभग चैप्टर तो पढ़ा दिए हैं, उनको चैप्टर वाइज कर लो और फिर एक बार प्रैक्टिस मेरे साथ साथ आप लोग कर लीजिए।
ध्यान से
समझने की कोशिश करना। एक त्रिभुज के कोण समांतर श्रेणी में है, the angle of a triangle are in arithmetic progression, the ratio of largest angle and the least angle is three is to one. न्यूनतम कोण और तीन अनुपात एक में है। तो मुझे आप लोग एक बात बताओ, अपने पास तीन एंगल मान लो ए बी और सी, ये तीन है और ये अगर एक है तो क्या ये वाला एंगल अपने पास दो होगा क्या? क्योंकि अपने पास सबसे बड़ा तीन साइड, अगर तीन पॉइंट एपी में अगर कभी भी हो, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में अगर कभी भी हो, तो बी बराबर होता है A plus C by two, सबसे छोटा और सबसे बड़े का आधा। तो सबसे छोटा और सबसे बड़ा हम लोगों को दिया हुआ है थ्री is to one, और इसका अगर आप लोग हाफ कर दोगे तीन और एक का आधा, तो अपने पास चार का आधा दो। अब मुझे बताइए, एक ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो अपने पास त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी और इन सभी का जो सम है तीन दो और एक का सम कितना है छः। सबसे बड़ा एंगल पूछा है, सबसे बड़ा एंगल कितना होगा, तो इंटू कर दोगे आप लोग तीन से। तो मुझे ये बताइए सबसे बड़ा एंगल क्या नब्बे डिग्री आ गया है क्या? ये बात मुझे एक बार बताइए आप लोग। आप कहोगे हाँ सर सबसे बड़ा एंगल नब्बे डिग्री आ गया है, और उसको रेडियन में बदलने का तरीका अगर पता है तो अच्छी बात है, नहीं तो हर चीज मैं बताता हूँ, आप लोग याद कर लिया करो कि अपने पास इस चीज को जब भी रेडियन में बदलना हो किसी भी एंगल को, तो इंटू करते हैं हम लोग पाई अपॉन वन एटी से, तो नब्बे से कट गया दो बार, तो आंसर कितना आ गया पाई अपॉन टू रेडियन। हाँ और ना बोलते रहो भाई, क्लास में थोड़ा माहौल आप लोग एनर्जेटिक रखो। क्या अपने पास ऑप्शन सी आ गया? बोलो ठीक है क्या? बस ये रहा, बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, करने की कोशिश करो। और यहाँ पर एक काम कीजिए आप लोग, यहाँ पर इसको प्लस कर लीजिए। चलो सोल्व करने की कोशिश करो सभी लोग। माइनस वाला भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, लेकिन माइनस वाला क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन आपसे मैच होगा नहीं, फिर आप सोचोगे मुझसे क्या गलती होगी, आपसे क्या गलती होगी, इसलिए आप लोग यहाँ पर प्लस कीजिए और क्वेश्चन सोल्व करके आंसर मुझे बताओ। आंसर बताइए, आंसर बताइए, आंसर बताइए। हाँ मोना भैरा, मैं कोशिश करता हूँ भाई, दो चार दिन रेगुलर रहने दो, फिर तो मैं वादा भी करूँगा, एक बार मैं रेगुलर रहता हूँ। नमस्कार D two golden. Manoj Bhakar thank you भाई। भाई भगवानी सिंह प्रजापति, आप मतलब सिर्फ कमेंट करते हो, सिर्फ कमेंट करते हो, बाकी आप कुछ नहीं करते। आपने देखा ही नहीं मैंने नंबर सिस्टम कितना बढ़िया पढ़ा रखा है, इस ब्रह्मांड में ऐसा नंबर सिस्टम नहीं मिलेगा आपको। Let's crack with Hrithik, simplification के सिर्फ दो वीडियो बचे हुए, आप पढ़ो तो सही एक बार। सिर्फ कमेंट करते हो आप, कभी भी पढ़ते नहीं। यूट्यूब पर नंबर सिस्टम एक बार देखो, या किसी बच्चे ने पढ़ा है तो उससे पूछो मैंने कितना सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाया है। आर एस राम राम भाई, देखिए क्या आप लोगों को ऐसा पता है क्या, मुझे एक बात बताइए कि कभी भी x plus one upon x बराबर अगर मान लो सात है, अब आप कहोगे सर ये सात कहाँ से आ गया, यहाँ तो है नहीं, वैसे ही मैं समझाता हूँ। तो अगर इसको माइनस अगर बनाना होता है, क्या अलजेब्रा कभी पढ़े हो क्या कि इस चीज़ को अगर माइनस आप लोग बनाते हो तो इसका स्क्वायर करते हैं और चार हम लोग माइनस करते हैं, या माइनस से कभी भी प्लस बनाना है तो वही चार रखते हैं हम लोग, जैसे ये सात है और हमें अगर पॉजिटिव बनाना है तो x plus one upon x जो होगा इसका स्क्वायर करते हैं हम लोग और फिर सात चार प्लस करते हैं तो ये अपने पास आ गया फिफ्टी थ्री। बोलिए ये चीज़ आप लोगों को पता है क्या, ये चीज़ आप लोग जानते हो क्या? अगर ये बात आप लोग जानते हैं अच्छे से ढंग से, ये बात अगर आपको पता है तो मुझे बताइए यहाँ से x plus one upon x का जो मान है वो अपने पास दिया हुआ है फोर, तो यहाँ पर x plus one upon x का मान फोर है, तो x minus one upon x की वैल्यू कितनी होगी? तो आप लोग कहोगे सर हम लोग आसानी से निकाल लेंगे, इसका स्क्वायर करना है जो कि होगा सोलह और चार माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा रूट ट्वेल्व। ये बात कहाँ से आ गई बोलो, समझ पाए हो क्या सभी लोग कि प्लस से हम लोग माइनस कैसे बनाते हैं? हाँ और ना मेरे साथ साथ आप लोग बोलते रहो, ऐसे काम चलेगा नहीं। दूसरा अपने पास y minus one upon y बराबर गिवन है पहले से, ये हमें दिया हुआ है y minus one upon y equals to root five हमें गिवन है। तो मुझे बताइए क्या पॉजिटिव बना सकते हो क्या कि y plus one upon y, ये थोड़ा नीचे लिख देता हूं इसके सामने negative, y minus one upon y बराबर अगर रूट फाइव गिवन है तो क्या आप लोग y plus one upon y बना सकते हो क्या? आप लोग कहोगे आसानी से। अगर नेगेटिव से पॉजिटिव कभी भी बनाना है, छोटी छोटी चीजें मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पता होगी, या अलजेब्रा के मेरे वीडियोस देख कर आओ, हमेशा मैं सारी की सारी चीजें, वही नहीं कि डेली अलजेब्रा डेली ज्योमेट्री मैंने आज से तीन साल पहले पढ़ाई है, लेकिन आप एक बार देख लो ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री जो मैंने पढ़ा है वो आज तक आपको, मतलब ऐसा नहीं होता कि थ्योरी चेंज नहीं होती है, मैंने सब कुछ उस पर आप पढ़ाया, एक बार देख कर आओ, पूरा बेसिक आपका क्लियर होगा वहां से। तो यहाँ पर मुझे बताइए नेगेटिव से पॉजिटिव तो स्क्वायर बनाते हैं पांच और उसमें चार जोड़ते हैं तो नौ, और नौ का रूट कितना होगा तीन। बोलो सब लोग इस बात को समझ पाए हो क्या कि पॉजिटिव से नेगेटिव स्क्वायर करके चार माइनस, रूट तो लेना ही है, स्क्वायर करके चार पॉजिटिव बनाना है तो चार प्लस और रूट तो आपको लेना ही है। बोलिए एकदम ठीक है क्या? क्योंकि हमें इनटू में प्लस का साइन चाहिए तो आप लोग प्लस तब आएगा जब इन दोनों को इनटू करोगे। और मुझे बताइए क्या x का इंटू दोनों से होगा सिर्फ एक से होगा? दोनों से इंटू होगा, इससे इंटू करोगे तो यहां पर मैं इंटू कर रहा हूं, x का इससे इंटू करोगे तो एक्स वाई, और x का इससे इंटू करोगे इस चीज से तो x upon Y.
आप कहोगे बिल्कुल ठीक है। जब वन अपॉन वाई का इससे इंटू करोगे तो अपने पास आएगा वाई बाई एक्स, और वन अपॉन वाई का इससे इंटू करोगे तो वह ये अपने पास बनेगा वन अपॉन एक्स वाई, और आगे इंटू होके कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा ट्वेल्व। इन दोनों को भी अगर आप लोग इंटू करते हो, देखिए ऐसा नहीं है कि इसमें कोई क्वेश्चन मतलब कहीं जीरो रख दो, कहीं दो रख दो, कहीं पांच रख दो, बिना मतलब के क्वेश्चन वो मैं नहीं करवा रहा हूं। आपको एक सिस्टम से क्वेश्चन के ऐसा भी आ सकता है कि क्वेश्चन में वैल्यू पुट नहीं कर पाओ, फिर आपको बेसिक से सोल्व करना पड़ेगा, बेसिक से चीजें सोचनी पड़ेंगी। इसका इंटू करोगे तो ये कितना होगा एक्स वाई, इसका अगर यहाँ इंटू करते हो तो माइनस एक्स अपॉन वाई, इसका इंटू अगर आप लोग इससे करते हो, इससे करोगे तो माइनस का वाई अपॉन एक्स, और इसका इंटू इससे करोगे तो आप लोग माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा वन अपॉन एक्स वाई बराबर अपने पास कितना होगा, इसका इंटू इससे अगर करते हो तो इस चीज को क्या आप लोग टू रूट थ्री लिख सकते हो क्या, आप कहोगे आसानी से लिख सकते हैं सर। तो टू रूट थ्री अगर लिखोगे और इंटू करोगे तो क्या टू रूट फिफ्टीन आ जाएगा क्या। जैसे ही दोनों को आप लोग ऐड करते हो, अगर आप लोगों को पता लगा, अब क्वेश्चन का पैटर्न अगर आपने सीखा है, आपको अगर पता लगा तो आपको समझ में आएगा कि सर इनको जोड़ते ही ये पॉजिटिव नेगेटिव कट गया, नेगेटिव पॉजिटिव कट गया, तो टू टाइम तो एक्स वाई आएगा और टू टाइम अपने पास वन अपॉन एक्स वाई आएगा। टू से हम डिवाइड कर रहे हैं बराबर twelve plus two root fifteen, दो का यहाँ भाग दे दोगे आप लोग। प्रत्येक स्टेप लिख रहा हूँ ताकि जितना मैथ्स किसी बच्चे का मैथ्स कितना भी कमजोर हो सभी को समझ में आए। तो ये होगा सिक्स प्लस रूट फिफ्टीन इसका मान। लेकिन हम लोगों से वैल्यू पूछी है, ये तो पूछा ही पूछा है, इसका जो भी मान है सिक्स प्लस रूट फिफ्टीन, उसके अलावा अपने पास नेगेटिव रूट फिफ्टीन और दिया हुआ है, इससे ये कट जाएगा और आंसर कितना आ जाएगा, ये हमारा आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन। एक बार बताइए क्या प्रत्येक बच्चा ढंग से अच्छे से बढ़िया तरीके से समझ में आया क्या? हाँ ना, आप लोग बताइए। तीन कैसे स्क्वायर करके आप चार जोड़ते हो, पॉजिटिव चाहिए तो चार जोड़ते हो, तो पांच में चार जोड़ा तो नौ और नौ का रूट तीन, और अगर पॉजिटिव से नेगेटिव चाहिए तो स्क्वायर करके चार घटाते हैं, सोलह में से चार घटाओगे रूट बारह, और रूट तो करना ही करना है, जो भी संख्या आए हाँ और ना बताते रहो, मैं साइड में हट जाता हूं, बोलिए ठीक है क्या। तो रियल में अगर आप चाहते हैं कि सिलेक्शन हो तो हर चीज में ट्रिक्स मत ढूंढो, हर क्वेश्चन में ट्रिक्स नहीं बनती, क्वेश्चन बेसिक से भी वो पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये रहा और मुझे चाहिए इसका आंसर, आप लोगों की तरफ से आंसर दीजिए, आंसर दीजिए, आंसर दीजिए। कोई ज्योमेट्री का एमपीजे वीडियो नहीं बचा अभी तो। डी आई के क्वेश्चन भी इसमें इंक्लूड हैं गौरव कुमार आपके लिए। शैलेंद्र लव you भाई। एमपीजे अभी कोई वीडियो नहीं बचा, मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करो मेरे दोस्त। अब Vijay Meena Kholwal sir please मुझे बताओ कोचिंग के लिए कौन सी फैकल्टी बेस्ट है। अब विजय तो स्टूडेंट से पूछिए आप, कोई बच्चा जो पढ़ रहा है ना उसी से पूछिए मेरे दोस्त। हाँ विवेक वर्मा, मैं कोशिश करूंगा कंटिन्यू क्लास करने की। सिंप्लीफिकेशन का तो रमाकांत राजपूत ओनली वो वाला ही बचा हुआ है, कौन सा बोर्ड मास, और मैंने कंप्लीट करवा दिया मेरे भाई। ऑफलाइन आसाराम जल्दी ही मैं बता दूंगा एक दो दिन में आपको। क्या हम लोग आगे बढ़े? चलिए, मुझे आंसर नहीं दे रहे हो। इस बैच की सबसे, मैंने पिछला जो बैच कंटिन्यू किया था दो ढाई महीने पढ़ाया था, उसमें सारे बच्चे आंसर दे रहे थे। आज मुझे ऐसा लग रहा है कि पढ़ने वाले बच्चे कम हैं, बातें करने वाले बच्चे थोड़े से ज़्यादा हैं। और जब मैं पढ़ाना शुरू करता हूं तो मैं एक्स्ट्रा बातों के बजाय शुरुआत में दो तीन मिनट कर लेते हैं, लास्ट में दो तीन मिनट कर लेते हैं, उसके अलावा पूरा ध्यान हम लोग पढ़ाई पर ही रखते हैं। तो ऐसे तो कैसे काम चलेगा फिर बताओ मुझे। यहाँ पर मैं क्या कहना चाह रहा हूँ मुझे बताइए। अलजेब्रा का सारी चीज़ें मैं मिक्स करके ला रहा हूँ, सारे क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ। अलजेब्रा का क्या एक कॉन्सेप्ट आप लोगों को पता है क्या कि a plus x plus कभी भी x plus one upon x बराबर अगर वन हो, x plus one upon x बराबर अगर वन हो तो इसके क्यूब का जो मान होता है, स्पेशल रूल आप लोगों को पता होगा माइनस वन। और ये हर कोई पढ़ाता है, ऐसा नहीं है कि मैंने यूट्यूब पर पढ़ाया और उसमें देखो मैंने ही पढ़ाया है। ये चीजें क्योंकि फिक्स से रूल है कि x plus one upon x बराबर अगर माइनस वन अगर कभी भी हो तो x cube का मान नेगेटिव वन होता है। बताइए ये चीजें आप लोग जानते हो क्या? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये बात पता होंगी। ये अगर वन आ जाए, root three negative root three आ जाए, उसके लिए ये छह रूल आपको प्रत्येक फैकल्टी बताता है। प्लस माइनस रूट थ्री आ जाए या x plus one upon x बराबर प्लस माइनस रूट टू आ जाए, इनके लिए स्पेशल रूल। तो ये वन वाला जो क्वेश्चन है वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। x का मतलब x plus one upon x का मतलब ये है कि कोई भी नंबर और उसका रेसिप्रोकल। ये भी हो सकता है कि कहीं पर a by b plus b by a अगर आ जाए बराबर, अगर अपने पास माइनस वन अगर हो तो इसके क्यूब का जो मान होगा, इसका क्यूब ए क्यूब और बी क्यूब, कोई भी नंबर और उसका रेसिप्रोकल अगर वन है तो इसके क्यूब का मान पॉजिटिव होगा, तो ए क्यूब बराबर कितना आ जाएगा अपने पास बी क्यूब। ऐसे भी क्वेश्चंस आज तक आए हुए हैं, पहले भी पूछा था। अगर आपको याद हो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन अगर आप ढंग से करते हो तो ये बात आपको पता होगी कि एक क्वेश्चन ऐसा पूछा गया था x by three plus three by x बराबर अगर वन है then बताइए कि x cube का मान क्या होगा। ऐसा एक बार ट्वेल्थ लेवल में क्वेश्चन आ गया था, आया हुआ क्वेश्चन है अगर आपको याद हो तो। तो जो क्वेश्चन आ चुके हैं उनका अपडेटेड क्वेश्चन कैसे बन सकता है, ssc कैसे बना सकता है, उन सभी संभावनाओं पर विचार करते हुए हम लोग ये कुछ क्वेश्चंस बना लेते हैं। तो आप लोगों को याद होगा कि इसके क्यूब का जो मान होगा, इसका जो क्यूब होगा x upon three का क्यूब, कोई भी नंबर और उसका रेसिप्रोकल वन है तो माइनस वन, तो एक्स क्यूब बराबर सोल्व करने पर यहाँ पर कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। चलिए छोड़िए इतिहास को, हर क्वेश्चन का अपना एक इतिहास होता है, ये आपको पता होगा, उसको हम छोड़ते हैं और हमारे क्वेश्चन पर आते हैं। ये लिखा हुआ है अपने पास ए बाई थ्री, और ये क्वेश्चन मुझे बताइए आप लोग आपके मोबाइल स्क्रीन पर, क्योंकि पहली क्लास है आज, तो मुझे बताओ एकदम सही दिखाई दे रहा है क्या कि क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, कमेंट जरूर करना। तो मैं आप लोगों को ये समझा रहा हूं, मुझे ये बताइए कि कोई भी नंबर और उसका रेसिप्रोकल अगर अपने पास ये है सेम क्वेश्चन, तो मुझे बताइए इसका जो क्यूब होगा ए क्यूब और नीचे वाले का क्यूब, नंबर का क्यूब करोगे आप लोग ए बाई थ्री का क्यूब करते हो तो मुझे बताइए दोनों का ही क्यूब होगा क्या, बराबर कितना होगा, पॉजिटिव वन होगा। तो बताओ ए क्यूब का मान यहाँ से कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। और सारे लोग मिलकर एक छोटी सी बात मुझे बताना, उस एग्जाम में तो क्वेश्चन यही पूछा था, लेकिन क्वेश्चन बड़ा भी तो आ सकता है, यहाँ पर थोड़ा चेंज कर दिया और ए की पावर फाइव कर दिया। मुझे बताओ ए की पावर फाइव को क्या ए की पावर थ्री इंटू ए की पावर टू लिख सकते हो क्या? आप कहोगे जरूर लिख सकते हैं। ए की पावर फाइव को ए की पावर थ्री इंटू ए की पावर टू आप लोग लिख सकते हो। ये अपने पास है ट्वेंटी सिक्स ए स्क्वायर और ये है अपने पास थ्री ए और प्लस का अपने पास टेन। ए स्क्वायर का जो मान होगा अगर आपको पता हो, ए क्यूब का मान ट्वेंटी सेवन रखोगे तो ये बन गया twenty seven a square minus twenty six a square plus three a plus अपने पास टेन। तो क्या बन गया, सत्ताईस में से माइनस करोगे तो a square plus three a plus अपने पास टेन। और ये जो गिवन है इस चीज़ को अगर मैं सोल्व करूँ एल सी एम लेकर, मुझे ये बताइए अगर एल सी एम थ्री ए आएगा यहाँ पर तो क्या लिख सकते हो यहाँ पर ए स्क्वायर प्लस नाइन बराबर क्या माइनस वन होगा क्या? तो बताओ ए स्क्वायर प्लस नाइन बराबर कितना आ गया, माइनस थ्री ए। तो a square plus three a, a square plus three a को क्या लिख सकते हो, माइनस नाइन लिख सकते हो। A square plus three a को क्या लिख सकते हो, माइनस नाइन और प्लस का टेन है तो आंसर कितना आ जाएगा वन। बढ़िया क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, बहुत सही क्वेश्चन। मैं उस टाइप के क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत, मतलब दस में से दो तीन क्वेश्चन वैसे भी आएंगे कि कहीं पर जीरो रख दो, कहीं पर एक रख दो, कहीं पर पांच रख दो, लेकिन वो दस में से दो तीन ही आते हैं। मेंस देने जब भी बैठोगे या सी डी एस देने बैठोगे तो आपको पता लगेगा यार ये अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं, यहाँ मैं वैल्यू पुट नहीं कर पा रहा हूँ, ए का मान मैं पुट ही नहीं कर पा रहा हूँ कि क्या मान होगा। तो फिर वहां पर इन क्वेश्चंस में फंसोगे जो दस में से अलजेब्रा के पांच छह क्वेश्चन ऐसे आने लग गए। तो वैल्यू पुटिंग तो आप लोग कर ही लोगे उस टाइप का जो आसान क्वेश्चन आ जाए, मैं भी कभी कभार ले आऊंगा आपके लिए प्रैक्टिस के लिए, लेकिन ये चीज़ें आप सीखिए और हाँ और ना आप लोग बोलते रहो सभी लोग। बोलिए ठीक है क्या?
विवेक वर्मा, कल से ऑप्शन रखेंगे, कमेंट बंद करने वाले, एक दो दिन में रखता हूँ यार, मैं रेगुलर रहता हूँ। पहले देखिए, नीचे दी गई तालिका में पांच विभिन्न राज्यों द्वारा दिए गए मक्के के उत्पादन का कुल उत्पादन प्रतिशत के रूप में दर्शाता है। ठीक है, बहुत सही क्वेश्चन है, मतलब क्वेश्चन करने से पहले पढ़ना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। कुछ बच्चों को यही प्रॉब्लम आएगी इस चीज़ को समझने में कि क्या है क्या नहीं है। The table given below show the production of maize by five different states as the percentage of total production. Each state produce only maize and rice. And there are three type of rice, R one, R two और आर थ्री. तीन टाइप के हैं। आर वन है जैसे साठ परसेंट, ये मक्का है बत्तीस परसेंट, तो बत्तीस परसेंट अगर मक्का है तो चावल कितना परसेंट होगा, तो आप कहोगे सर सिक्सटी एट परसेंट। यहाँ चावल कितना होगा थर्टी एट, यहाँ चावल कितना होगा फोर्टी एट, यहाँ चावल कितना होगा फोर्टी एट, यहाँ चावल कितना होगा ट्वेंटी सिक्स। ऐसे हम लोगों से बोला गया है। उसमें से जो चावल सिक्सटी एट परसेंट है ना, उस चावल में से साठ परसेंट है तो आर वन है और चालीस परसेंट are to है। जो चालीस परसेंट are to और आर थ्री है वो अनुपात छह अनुपात ग्यारह है। इसमें से पहले टोटल प्रत्येक का प्रोडक्शन ये है, उसमें से मक्का तो है थर्टी टू परसेंट, चावल देखोगे तो इसका कितना परसेंट है सिक्सटी एट परसेंट, पहली बात। दूसरा यहां पर आर वन जो है वो अपने पास यहां पर कितना है, इसका अपने पास सिक्सटी एट का साठ परसेंट, और are to और आर थ्री कितना है, पहले इसका सिक्सटी एट परसेंट, उसका चालीस परसेंट है are to are three, और उसको छह अनुपात ग्यारह में बांटोगे तो छह का मान तो है are to और आर थ्री मान है इलेवन का। चलिए ये बात आपको मुझे उम्मीद है कि क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा, चीजें आपने समझी होंगी, और ये बड़े क्वेश्चंस हैं, एग्जाम में भी ध्यान रखना, इनको छोड़कर भागने का मन करेगा और यहाँ पर भी सोचोगे यार इसको छोड़ो मैं नहीं पढ़ता हूँ, क्योंकि इसमें दिमाग लगाना पड़ रहा है, क्वेश्चन पढ़ना पड़ रहा है, चीजें याद करनी पड़ रही है, समझना पड़ रहा है। और जिस चीज में हमें मतलब दिमाग को जोर आता है ना कि चीजें टफ लगती हैं, वो दिमाग सोचता है छोड़ो, आसान चीजें उसको करने में अच्छा लगता है, फिर सोचता है छोड़ दो। लेकिन आप लोग जरूर पढ़ना, क्योंकि एग्जाम में तो ऐसा आपको सोचना ही पड़ेगा। राज्य X द्वारा what is the difference between the rice R one type of rice production by the state X and the R two type of rice production by state H। X द्वारा उत्पादित आर वन चावल का, ठीक है, एक्स वन द्वारा उत्पादित आर वन। तो सबसे पहले मैं अगर इसकी बात करूं तो मुझे बताइए यहां पर चावल X का है कितना, छह लाख पच्चीस हजार।
उसमें से मुझे बताइए चावल जो है वो कितना है एक्स में, बावन परसेंट अगर मक्का है तो चावल जो होगा वो होगा अड़तालीस परसेंट। और ये आर वन, इसका आर वन कितना है तो ये अपने पास पचास और आर वन होगा उसका साठ परसेंट। ये तो कहा है पहले का, मैं कहूँगा बिल्कुल ठीक है। अब आगे वो क्या बोलना चाह रहा है, H द्वारा are to, तो ये चीजें पढ़नी चाहिए आपको। H द्वारा are to तो छह लाख पच्चीस हजार तो एकदम ठीक है। इसका मुझे बताइए चावल कितना होगा, अगर ये बत्तीस परसेंट है तो चावल क्या अड़सठ परसेंट होगा क्या? आप बोलोगे बिल्कुल होगा, इसमें तो कोई मना नहीं कर सकता। लेकिन are to पूछा हम लोगों से, तो ये पहले वाला अगर साठ परसेंट है तो मुझे बताइए दूसरे वाला क्या चालीस परसेंट होगा क्या? तो चालीस परसेंट में कौन कौन आएगा? आप कहोगे सर are to भी आएगा और आर थ्री भी आएगा, जिसमें से मुझे ये बताइए are to कितना है, तो टोटल अगर सत्रह है, ये रेशियो आपका पढ़ा हुआ होगा, टोटल सत्रह है तो सिक्स बाई सेवनटीन ये लीजिए। अब इन चीजों को दोनों में डिफरेंस हम लोगों से पूछा है, तो सत्रह से कट गया अपने पास चार बार, और चार जीरो से चार जीरो एक दो तीन चार कट रहा है, चार जीरो से एक दो तीन और चार कट रहा है। अब आप लोग क्या करोगे, अब आप लोग सोल्व करोगे इस चीज को। क्या छह सौ पच्चीस माइनस डिफरेंस पूछा है तो इंटू मत कर लेना बैठकर वहां पर कहीं इंटू करना शुरू कर दो। छह सौ पच्चीस गुना छह और छह सौ पच्चीस गुना छह तो दोनों जगह से कॉमन आ रहा है माइनस करते टाइम। थोड़ी सी स्मार्ट कैलकुलेशन किया करो, जरूर टाइम बचेगा। आप लोग यहाँ पर मुझे बताओ माइनस करोगे तो इनको तो कॉमन ले चुका हूँ, ये अड़तालीस बचा और ये सोलह बचा। अड़तालीस में से सोलह माइनस करोगे तो यहाँ पर क्या थर्टी टू होगा क्या? आप कहोगे सर जरूर थर्टी टू होगा, बोलो ठीक है क्या। अब यहाँ पर पाँच की पावर चार है, यहाँ पर अपने पास दो की पावर एक छुपा हुआ है, यहाँ दो की पावर पाँच है, तो इंटू करने पर लास्ट में चार जीरो आएंगे। क्या कोई ऐसा ऑप्शन है क्या जिसमें सिर्फ चार जीरो हो? सिर्फ चार जीरो कौन से में है? ओनली बी ऑप्शन में है। मैंने पूरी कैलकुलेशन की ही नहीं, वैसे ही क्वेश्चन को देख लिया, सोल्व कर लिया। और आप लोग डी आई के क्वेश्चन को थोड़ा सा अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो ही आप लोग पढ़ोगे, नहीं तो फिर आसान क्वेश्चन भी आप लोग छोड़ देते हो। बोलिए ठीक है क्या? क्या हम लोग आगे बढ़े? तो आज की क्लास के लिए सिर्फ हम लोग इतना ही रखते हैं। पहली क्लास थी, कल भी शाम को छः बजे सॉरी शाम को चार बजे हमारी क्लास होगी और उसके लिए फिर से हम लोग कल ही मिलते हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। कोशिश करो, मैं भी कोशिश करता हूँ रेगुलर रहने की, आप लोग भी कोशिश करो रेगुलर रहने की। मैं ये हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी दे सकता हूँ कि आपका कोई टाइम, मैं ऑफलाइन पढ़ाओ, ऑनलाइन पढ़ाओ, फ्री पढ़ाओ, पेड पढ़ाओ, टाइम मैं कभी आपका वेस्ट करता हूँ नहीं, क्योंकि टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। और कंटिन्यू रहेंगे तो अभी कोई शेयर लाइक वगैरह चाहे नहीं करना, कंटिन्यू करते हैं पहले आप भी मैं भी दोनों मिलकर कोशिश करते हैं कंटिन्यू रहने की। फिर जितने भी आपके कमेंट चल रहे हैं उनको भी मैं रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। अगली चार पांच क्लास के बाद, पहले पाँच छः क्लास मैं रेगुलर रहता हूँ, उसके बाद ही कोई वादा इधर उधर का करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे पहले।
उम्मीद है मैंने आपको अच्छे से समझाया होगा, आज की क्लास बढ़िया से आप लोगों को समझाई होगी प्रत्येक बच्चे को। कल की क्लास में हम लोग फिर फिर से मिलते हैं शाम को चार बजे। Thank you, bye bye.